कक्षा 11 अध्याय 7 क्रमचय एवं संचय मॉड्यूल 4 में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे संचय परिचय, संचय सूत्र, संचय और क्रमचय के संबंध, संचय के गुण तथा नियम, संचय सूत्र पर अभ्यास प्रश्न, वृत्ताकार क्रमचय, संचय और क्रमचय में अंतर तथा कुछ स्मरणीय तथ्य। मान लीजिए तीन टेनिस खिलाड़ियों एक्स, वाई और जेड का एक समूह है कि दो खिलाड़ियों की एक टीम बनानी है। ये टीम हम कितनी तरह से बना सकते हैं? एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स। यहाँ प्रत्येक चयन तीन विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में दो वस्तुओं को लेकर बना हुआ संचय कहलाता है। यहाँ एक्स वाई टीम और वाई एक्स टीम भिन्न नहीं है। यहाँ वाई जेड और जेड वाई भिन्न नहीं है, जेड एक्स और इसी प्रकार एक्स जेड भिन्न नहीं है। यहाँ संचय में चयनित वस्तुओं का क्रम महत्वपूर्ण नहीं होता है। जैसे 12 व्यक्ति एक कमरे में मिलते हैं और प्रत्येक व्यक्ति अन्य सभी व्यक्तियों से हाथ मिलाता है। हाथ मिलाने की कुल संख्या का निर्धारण हम किस प्रकार करते हैं? क्योंकि एक बार जो व्यक्ति हाथ मिला चुका, जैसे मान लीजिए आर्यन ने तेजस से हाथ मिलाया, तो क्या तेजस का आर्यन से हाथ मिलाना भिन्न होगा? नहीं ना। एक्स का वाई से हाथ मिलाना तथा वाई का एक्स से हाथ मिलाना दो भिन्न हाथ मिलाना नहीं है। यहाँ भी क्रम महत्वपूर्ण नहीं है। हाथ मिलाने की संख्या उतनी ही है जितनी कि 12 विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में कोई दो वस्तुओं को लेकर बने हुए संचयों की संख्या है। इस उदाहरण में सात बिंदु एक वृत्त पर स्थित हैं। इन बिंदुओं में से किसी दो को मिलाकर कितनी जीवाएँ खींची जा सकती हैं, जैसे ये और इस तरह से हम खींच सकते हैं, और कितनी जीवाएँ हम खींच सकते हैं। यहाँ जीवाओं की कुल संख्या उतनी ही है जितनी सात विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में दो वस्तुओं को लेकर बने गए संचयों की संख्या है। अब हम n विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में r वस्तुओं को लेकर बनने वाले संचयों की संख्या को प्रतीक NCR से प्रकट करते हैं। मान लीजिए हमारे पास चार विभिन्न वस्तुएँ A, B, C, D हैं।
इनमें से एक समय में दो वस्तुओं को लेकर यदि हम संचय बनाना चाहें तो ये संचय होंगे A B, A C, A D, B C, B D तथा सी डी। यहाँ ए बी और बी ए एक ही संचय हैं, इसलिए हमने यहाँ बी ए नहीं लिया, C A, D A, C B, D B तथा डी सी को इस सूची में नहीं लिखा है। यहाँ वस्तुओं का क्रम संचय को प्रभावित नहीं करता। जब क्रम महत्वपूर्ण नहीं होता तो ए बी लिखें या बी ए लिखें, बात एक ही होती है। इसे हम इस प्रकार समझ सकते हैं कि चार विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में दो वस्तुओं को लेकर बनने वाले क्रमचयों की संख्या होती है चार पी दो अर्थात बारह। और इसी प्रकार चार विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में दो वस्तुओं को लेकर बनने वाले संचयों की संख्या, यानी जब क्रम महत्वपूर्ण नहीं था तो तब वो होती है चार सी दो अर्थात छः, जैसा कि आपने पिछले उदाहरण में देखा। तो आपने देखा कि प्रत्येक संचय के लिए ए बी संचय है तो इसके लिए हमारे पास दो क्रमगुणित क्रमचय बनते हैं, बी ए ए बी। यदि संचय माने तो केवल ए बी या बी ए चलेगा, लेकिन क्रमचय बी ए तथा ए बी हैं। यानी यदि हम संचय को दो क्रमगुणित से गुणा करते हैं तो हमें प्राप्त होंगे क्रमचय। चार विभिन्न वस्तुओं में से लिए गए दो वस्तुओं का क्रमचय बराबर है चार विभिन्न वस्तुओं में से लिए गए दो वस्तुओं का संचय गुणा दो क्रमगुणित। अर्थात इसे हम हल करें तो ये हमारा सूत्र के अनुसार इसका मान आएगा। इस क्रमचय और संचय के अंतर को समझने के लिए हम निम्न उदाहरण देखते हैं। चार वस्तुएँ ए, बी, सी और डी में से यदि हमें तीन वस्तुओं का संभव चुनाव करना है, ध्यान दीजिए चुनाव, चुनाव या चयन जिसे हम संचय कहते हैं, और सजाना या व्यवस्थित करना जिसे हम क्रमचय कह सकते हैं, निम्न प्रकार होगा। जब हम संचय करते हैं यानी चयन करते हैं तो चयन में ए बी सी का चयन किसी भी प्रकार हो सकता है, चाहे वो ए बी सी हो चाहे बी ए सी हो। लेकिन जब हम क्रमचय करते हैं तो उन्हीं तीन वस्तुओं को हम छह प्रकार से व्यवस्थित कर सकते हैं। यहाँ चुनाव में क्रम महत्वपूर्ण नहीं है। उसी तरह से ए बी डी जो संचय में केवल एक व्यवस्था है, लेकिन क्रमचय में वो हमारा छह तरह से व्यवस्थित हो सकता है। तो चार वस्तुओं में से जब हमें छह, तीन वस्तुओं का चयन करना है तो हमारे पास संचयों की संख्या है केवल चार, लेकिन हमें उन्हीं चार में से तीन वस्तुओं को यदि विभिन्न तरह से व्यवस्थित करना है तब हमारे पास क्रमचयों की संख्या है चौबीस। तो आप इन उदाहरणों के आधार पर हम क्रमचय और संचय के संबंध को प्रमेय द्वारा दर्शा सकते हैं। प्रमेय है एन पी आर बराबर एन सी आर गुणा आर क्रम गुणित, जहाँ आर शून्य से बड़ा और एन से छोटा या बराबर हो सकता है। अर्थात एन सी आर संचयों में से प्रत्येक के संगत हमारे पास आर क्रमगुणित क्रम संचय हैं, क्योंकि प्रत्येक संचय की आर वस्तुओं को आर क्रम गुणित तरीके से पुनर्व्यवस्थित किया जा सकता है। जैसे कि हमने पिछले उदाहरण में देखा, यदि हम संचय लेते हैं चार वस्तुओं में से किन्हीं तीन वस्तुओं का, उनमें से एक यदि हम ए बी सी को देखें तो उन्हीं ए बी सी तीन वस्तुओं को हम छह तरीके से यानी तीन क्रम गुणित तरीके से पुनर्व्यवस्थित कर सकते हैं। ये आपने देखा ही था। तो हम ये कह सकते हैं चार पी तीन बराबर होगा चार सी तीन गुणा तीन क्रम गुणित के। तो अतः n विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में r वस्तुओं को लेकर बनने वाले क्रमचयों की संख्या एन सी आर है तथा दूसरी ओर ये एन पी आर है। तो इस प्रकार उपयुक्त परिणाम से पर, एन पी आर बराबर एन सी आर गुणा आर क्रम गुणित, जिसे खोलने पर हम ये प्राप्त कर सकते हैं एन सी आर का मान एन पी आर बटा आर क्रम गुणित, जिसे ये हमें सूत्र प्राप्त होगा एन क्रम गुणित बटा एन घटा आर क्रम गुणित गुणा आर क्रम गुणित। विशेष रूप से यदि हम आर को एन के बराबर लें, यानी चयनित वस्तुएं उतनी ही हों जितनी कुल वस्तुएं हैं, तो हम एन सी एन बराबर एक ले सकते हैं, क्योंकि अभी आपने सूत्र देखा एन सी आर बराबर एन क्रम गुणित बटा एन घटा आर क्रम गुणित गुना आर क्रम गुणित। तो यहाँ पे आर की जगह पर हमने एन ले लिया है, तो ऐसा करने से हमें प्राप्त होगा एन क्रम गुणित एन घटा एन क्रम गुणित गुना एन क्रम गुणित। तो एन घटा एन क्रम गुणित होता है शून्य, और शून्य क्रम गुणित हम पहले से ही परिभाषित कर चुके हैं कि एक के समान होता है, तो ये रह जाएगा एन क्रम गुणित बटा एन क्रम गुणित, जो कि होगा एक। तो इस तरह हम इसे परिभाषित कर सकते हैं। इसी तरह हम परिभाषित करते हैं एन सी ज़ीरो बराबर एक। अब एन सी शून्य या ज़ीरो का अर्थ है कि हमने किसी भी वस्तु का चुनाव नहीं किया है। एन वस्तुओं में से एक भी वस्तु ना लेने का केवल एक ही तरीका है, इसलिए हम एन सी शून्य को एक से दिखा सकते हैं और हम ये कह सकते हैं कि एन सी आर सूत्र आर बराबर शून्य के लिए भी मान्य है। ये हो जाएगा, यानी आर शून्य के बड़ा या बराबर हो सकता है और एन से छोटा या बराबर हो सकता है। अब हम देखते हैं एन अन्य गुण N C N minus R बराबर एन सी आर। ये बिल्कुल उसी स्थिति के बराबर है कि जैसे एन वस्तुओं में से हमने आर वस्तुओं का चयन किया या एन वस्तुओं में से एन घटा आर वस्तुओं का चयन नहीं किया, ये दोनों स्थितियों में इनका मान बराबर होगा, यानी एन घटा आर वस्तुओं को अस्वीकार करने के समान होगा। तो ये सूत्र हमारे बहुत से प्रश्नों में गणना करने में हमारी सहायता करता है। अब अन्य सूत्र है एन सी ए बराबर एन सी बी। ऐसा केवल एक इन परिस्थिति में संभव है, या तो ए और बी बराबर हों जिन वस्तुओं का चयन करना है, यदि वो बराबर नहीं है तो ए यदि हमारा ए का मान एन में से बी को घटाने पर जो प्राप्त हो रहा है या उसके बराबर हो, या साधारण शब्दों में कहें कि एन बराबर यदि ए जमा बी के बराबर है तो हम इन्हें बराबर कह सकते हैं, इन दोनों का योग यदि एन के बराबर है तो। जैसे हमने एक उदाहरण लिया, पाँच सी तीन बराबर होगा पाँच सी दो के, क्योंकि यहाँ तीन जमा दो पाँच के बराबर है। लेकिन दूसरी तरफ यदि हम कुछ लेते हैं सात सी तीन सात सी दो के बराबर नहीं होगा, क्योंकि तीन जमा दो सात के बराबर नहीं है। क्रमचय के एक अन्य उदाहरण को देखें। यहाँ हमारे पास है एन सी नौ बराबर एन सी आठ और हमें ज्ञात करना है एन सी सत्रह। इसे किस तरह कर सकते हैं, हम इसमें संचय के सूत्र को खोलेंगे। एन क्रमगुणित बटा एन घटा नौ क्रमगुणित गुणा नौ क्रमगुणित। इसी प्रकार सूत्र से हम इसे भी खोल लेंगे, एन क्रमगुणित बटा एन घटा आठ क्रमगुणित गुणा आठ क्रम गुणित। अब जैसा कि हमने पहले भी इस तरह के प्रश्नों में किया था, हम ये देखेंगे दोनों पदों के हर में कौन सी संख्या बड़ी है, कौन सा क्रमगुणित बड़ा है। अगर हम 9 क्रमगुणित और 8 क्रमगुणित में से देखें तो 9 क्रमगुणित बड़ा है, इसे इसलिए खोलेंगे। और 9 n घटा 9 क्रमगुणित और n घटा 8 क्रमगुणित की तुलना करें तो n घटा 8 क्रमगुणित बड़ा है, इसे खोलेंगे। तो हम खोल लेते हैं इसे, ये हो जाएगा n क्रमगुणित बटा n घटा 9 क्रमगुणित ऐसे ही रहेगा। 9 क्रमगुणित को खोलेंगे तो ये हो जाएगा 9 गुना 8 क्रमगुणित बराबर n क्रमगुणित बटा n घटा 8 क्रमगुणित को खोलेंगे तो होगा n घटा 8 गुना n घटा 9 क्रमगुणित और इस तरफ हमारे पास है 8 क्रमगुणित। यदि हम इन दोनों पदों की तुलना करें तो आप देख रहे हैं कि दोनों तरफ हमारे पास n क्रमगुणित है जो कि शून्य नहीं है, इसलिए इसे दोनों तरफ काटा जा सकता है। और इसी प्रकार हमारे पास 8 क्रमगुणित दोनों तरफ हर में है, इसे भी काटा जा सकता है। और n घटा 9 क्रमगुणित, n घटा 9 क्रमगुणित इस तरफ है। तो ऐसा करने के बाद हमारे पास शेष हुआ दाएं पक्ष में एक बटा नौ और ये बाएं पक्ष में और दाएं पक्ष में है एक बटा एन घटा आठ। इसे इस प्रकार गुणा करने पर हमें प्राप्त होगा n घटा आठ बराबर नौ और इससे प्राप्त होगा n का मान नौ घटा आठ अर्थात सत्रह। अभी हमें n का मान प्राप्त हुआ है और हमसे पूछा क्या गया है एन सी सत्रह, तो हमें इसका मतलब ज्ञात करना है सत्रह सी सत्रह। जैसा कि अभी हमने एक सूत्र से किया था कि एन सी एन, एन वस्तुओं में से एन वस्तुओं का ही चयन करने पर मान होता है एक, तो इसका मान भी होगा एक। आइए एक और प्रमेय करते हैं। एन सी आर जमा एन सी आर घटा एक बराबर एन जमा एक सी आर। इस प्रमेय को सिद्ध करने के लिए हम संचय के सूत्र द्वारा ही करेंगे। बाएं पक्ष को पहले खोल लेंगे संचय सूत्र द्वारा। एन क्रमगुणित बटा एन घटा आर क्रमगुणित गुना आर क्रमगुणित जमा n क्रमगुणित बटा n घटा r घटा एक जब करेंगे तो वो बाहर घटा होने की वजह से एक जमा का हो जाएगा, तो ये बन जाएगा हमारा n घटा r जमा एक क्रमगुणित गुना r घटा एक क्रमगुणित, जिसे हमें बराबर लाना है इसके n जमा एक सी आर के। तो आपको जैसे कि पहले भी हल किया था, हमने देखा था कि ये दोनों पदों में हमारे पास जो क्रमगुणित बड़ा है हम तुलना करके उसे खोलेंगे। यदि r के पद की तुलना करें तो r क्रमगुणित बड़ा है इसलिए हम इसे खोलेंगे, और यदि इन दोनों पदों की तुलना करें तो n घटा r जमा एक ये क्रमगुणित का पद बड़ा है, हम इसे खोलेंगे। तो इसे खोलने के बाद हमारे पास n क्रमगुणित बटा n घटा r ऐसे ही लिखेंगे, r क्रमगुणित खोलने पर होगा r गुणा r घटा एक क्रमगुणित, और इस पद में इससे हमें खोलना है, आ, ये है आ, योग का चिन्ह है, n क्रमगुणित n घटा r जमा एक गुणा n घटा r क्रमगुणित, और यहाँ पे r घटा एक क्रमगुणित वैसे का वैसे ही लिखेंगे, इसमें हमने कुछ परिवर्तन नहीं किया है। अब यदि हम इन दो पदों की तुलना करें तो इन दोनों में हम देखते हैं कि अंश में, दोनों पदों के अंश में n क्रमगुणित उभयनिष्ठ है, उसे हम बाहर ले सकते हैं, और इन दोनों पदों के हरों में r घटा एक क्रमगुणित उभयनिष्ठ है और n घटा r क्रमगुणित उभयनिष्ठ है, इन्हें हम बाहर ले लेते हैं इस प्रकार। ये उभयनिष्ठ लेने के बाद हमारे पास केवल नीचे यहाँ r रह जाता है, इसलिए एक बटा आर लिख सकते हैं, और इसमें से ये पद उभयनिष्ठ लेने के बाद हमारे पास केवल ये पद रह गया नीचे हर में n घटा एक जमा r जमा एक। इसे लघुत्तम लेके हल करने के पश्चात हमारे पास बचेगा n क्रम गुणित n घटा r क्रम गुणित तो बाहर है ही, और r घटा एक क्रम गुणित भी बाहर ही है, और ब्रैकेट के अंदर हल करने पर हमारे पास आया n घटा r जमा एक, ये पद यहाँ एक से गुणा होगा और r यहाँ से गुणा होगा, बटा आर गुणा एन घटा आर जमा एक। यहाँ आर और आर कैंसिल हो जाएगा। अब हमारे पास यहाँ बाहर ये पद शेष है, एन क्रम गुणित बटा एन घटा आर क्रम गुणित गुणा आर घटा एक क्रम गुणित, और अंदर हमारे पास है केवल एन जमा एक अंश में और हर में है आर गुणा एन घटा आर जमा एक। अब अगर हम n क्रमगुणित और n जमा एक को गुणा करते हैं तो ये ऊपर अंश में हमारे पास हो जाएगा n जमा एक का क्रमगुणित, बड़ी संख्या का क्रमगुणित, और इसी तरह से r और r घटा एक के क्रमगुणित को गुणा करते हैं तो ये उसी के अंदर समा जाएगा और ये बन जाएगा r क्रमगुणित। और यदि हम इस और इस पद को गुणा करते हैं तो इन दोनों में से बड़ा ये वाला है तो इससे गुणा करने पर इसका क्रमगुणित आएगा, जिसे हम पुनर्व्यवस्थित करके n जमा एक घटा r भी लिख सकते हैं का क्रमगुणित। तो आप ये देखिए ये किस संचय का सूत्र बन रहा है, n जमा एक वस्तुओं में से r वस्तुओं के चुनाव का सूत्र बन रहा है, अर्थात ये हुआ n जमा एक सी आर, आर वस्तुओं का चुनाव किया तो यह हमारा दाएँ पक्ष के बराबर आ गया जो हम चाहते थे। इस प्रकार ये प्रमेय सिद्ध हुई। अब आइए उदाहरण की सहायता से हम संचय के सूत्र का उपयोग देखें। किसी परीक्षा में एक प्रश्न पत्र में 12 प्रश्न हैं और जो क्रमशः 5 तथा 7 प्रश्न वाले दो खंडों में विभक्त है, खंड 1 तथा खंड 2। एक विद्यार्थी को प्रत्येक खंड से न्यूनतम 3 प्रश्नों का चयन करना है और उसे कुल 8 प्रश्नों का हल करना है। एक विद्यार्थी कितने प्रकार से इन प्रश्नों का चयन कर सकता है? तो आइए इसे समझने के लिए हम इस प्रकार लिख लेते हैं। खंड 1 जिसमें है कुल 5 प्रश्न, खंड 2 जिसमें है कुल 7 प्रश्न, और हमें दे रखा है कि कम से कम यानी न्यूनतम उसे 3 प्रश्न एक खंड से चयन करने ही हैं। तो यदि विद्यार्थी इन 5 प्रश्नों में से 3 प्रश्नों का चयन करता है खंड 1 में से, तो शेष 5 प्रश्न उसे खंड 2 में से चयन करने होंगे।
सात प्रश्नों में से पाँच प्रश्नों का चयन करना होगा। ये स्थिति एक है। स्थिति दो में यदि वह इन पाँच प्रश्नों में से चार प्रश्नों का चयन करता है तो शेष चार प्रश्न उसे खंड दो में से चयनित करने पड़ेंगे। और अगली परिस्थिति में यदि वो पाँच के पाँच प्रश्न, खंड ए के पाँच प्रश्न हैं, सभी प्रश्नों का चयन कर लेता है, पाँच सी पाँच, तो अब उसे शेष प्रश्न हल करने हैं केवल तीन, जो कि वो खंड दो में से चयनित कर सकता है। पाँच ले चुका है यहाँ तीन। तो इस प्रकार ये तीन स्थितियाँ बनी। अब इन्हें किस प्रकार लिखा जाए गणना के लिए, क्योंकि जब वह तीन प्रश्न यहाँ से हल करता है, पाँच यहाँ से हल करता है, ये दोनों हमारी स्थितियाँ ऐसी हैं जो दोनों को एक साथ लेना है। यहाँ पे पाँच सी तीन और सात सी पाँच है, लेकिन यदि वो इस स्थिति का चुनाव करता है तो इन दो का नहीं करता, या इसका करता है तो अन्य दो का नहीं करता। तो जिन स्थितियों के बीच में या आता है वहाँ हम जमा का यानी योग का चिन्ह लगाते हैं, और जिन दो स्थितियों के बीच में और आता है, दोनों को एक साथ लेना आवश्यक है, वहाँ हम गुणा का चिन्ह लगाते हैं। तो इसे हम इस तरह से लिखेंगे, पाँच सी तीन गुणा सात सी पाँच, क्योंकि ये दोनों मिलकर एक परिस्थिति बनाते हैं। इस प्रकार अगली परिस्थिति पाँच सी चार गुणा सात सी चार, अगली परिस्थिति पाँच सी तीन गुणा सात सी पाँच सी पाँच एंड सात सी तीन। क्योंकि ये परिस्थितियों में से कोई एक परिस्थिति लेनी है, इसलिए यहाँ पे जमा का चिन्ह आया। अब इसे हल करना तो आप संचय के सूत्र से जानते ही हैं, इसे हम आपके लिए यहीं पर छोड़ रहे हैं। तो आइए उदाहरण की सहायता से हम संचय की उपयोगिता को समझें। दो पुरुषों और तीन महिलाओं के एक समूह से तीन व्यक्तियों की एक समिति बनानी है। इस समिति का गठन कितने प्रकार से किया जा सकता है, ये प्रश्न है। और इनमें से कितनी समितियाँ ऐसी हैं जिनमें एक पुरुष और तीन महिलाएँ हैं। तो पहला प्रश्न हल करने से पहले ध्यान दीजिए, हमें समिति बनानी है। समिति बनाते समय हमें क्रम का ध्यान रखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि चाहे किसी भी व्यक्ति का चयन पहले या बाद में किया जाए, यहाँ क्रम महत्वपूर्ण नहीं है। तो इसलिए हम संचय का सूत्र लगाएँगे। दो पुरुष और तीन महिलाएँ, कुल व्यक्ति हैं पाँच। और समिति में चयन कितने लोगों का करना है? तीन लोगों का। तो इसे हम संचय के सूत्र से इस प्रकार लिख सकते हैं। यदि हम इसे खोलेंगे तो ये बनेगा पाँच क्रम गुणित बटा तीन क्रम गुणित पाँच घटा तीन अर्थात दो क्रम गुणित। इसे हल करेंगे पाँच गुना चार गुना तीन क्रम गुणित बटा तीन क्रम गुणित गुणा दो क्रम गुणित। ये दोनों कट जाएगा। इसे हल करने के बाद हमारे पास शेष आएगा दस। अर्थात हम दस तरह से समिति का गठन कर सकते हैं जब हमारे पास कुल पाँच व्यक्ति हैं और समिति में तीन व्यक्ति लेने हैं। अब आइए दूसरे भाग को हल करते हैं। यहाँ हमें एक परिस्थिति दे दी गई है कि हमें एक पुरुष और तीन महिलाएँ तो समिति में लेनी ही हैं। तो दो पुरुष हैं कुल, उनमें से एक पुरुष को लेना आवश्यक है। दो पुरुष हैं और महिलाएँ कितनी हैं? तीन। अर्थात हमें तीनों महिलाएँ लेनी हैं। तो दो पुरुषों को लेने का अर्थ है दो पुरुषों में से एक पुरुष को लेना है, दो कुल थे, और तीन महिलाओं में से तीनों को लेना है। अब इस परिस्थिति में ये दोनों चीज़ें साथ-साथ हैं, दोनों का साथ-साथ आना आवश्यक है, इसलिए हम यहाँ गुणा का चिन्ह लगाएँगे। अब इसे आप खोल लेंगे, दो क्रम गुणित एक क्रम गुणित दो घटा एक अर्थात एक क्रम गुणित गुना तीन, तीन सी तीन का अर्थ तो आप जानते ही हैं कि एक होता है, हम इसे सीधे एक भी लिख सकते हैं क्योंकि एन सी एन का मान हम एक ज्ञात कर चुके हैं। अर्थात ऐसा कितने तरह से हो सकता है, एक क्रम गुणित भी एक होता है, तो ऐसा दो क्रम गुणित तरीकों से अर्थात दो ही तरीकों से होना संभव है। कैसे? यदि हम पहले एक पुरुष, दोनों में से एक पुरुष लें और महिलाएँ तो तीनों लेनी है, दूसरी परिस्थिति में हम दूसरे पुरुष को लें समिति में और तीनों महिलाएँ तो वो रहेंगी ही। इस प्रकार केवल दो तरीकों से हम समिति का गठन कर सकते हैं जब हमें ये परिस्थिति दी हो। तो इस प्रकार आपने संचय के सूत्र को उदाहरणों की सहायता से समझा। आइए अब संचय के कुछ महत्वपूर्ण सूत्र जो हम स्मरण करें तो बहुत सारे प्रश्नों को हल किया जा सकता है।
एन क्रमगुणित बटा आर क्रमगुणित कभी भी एन बटा आर क्रमगुणित के बराबर नहीं हो सकता, इसे याद रखिए। शून्य क्रमगुणित एक के बराबर होता है, एन सी ज़ीरो बराबर एक होता है और एन सी एन भी एक होता है। एन सी एन अर्थ जब एन वस्तुओं में से सभी एन वस्तुओं का चयन किया गया है और एन सी शून्य अर्थ जब एन वस्तुओं में से किसी भी एक भी वस्तु का चयन नहीं किया गया, दोनों ही स्थितियों में इसका मान एक है। और क्रमचय और संचय के बीच संबंध का सूत्र ये है, एन पी आर बराबर एन क्रम आर क्रम गुणित गुना एन सी आर। अन्य सूत्र है एन सी आर बराबर एन सी एन घटा आर. फिर है एन सी आर घटा एक जमा एन सी आर बराबर एन जमा एक सी आर। इस प्रमेय को हमने सिद्ध भी किया था अभी। एक अन्य सूत्र जो बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत प्रश्नों में इसका उपयोगिता है, N C X N C Y के बराबर हो सकता है सिर्फ तभी जब एक्स जमा वाई एन के बराबर हो, यानी कुल वस्तुओं के योग के बराबर हो। एन सी आर बराबर है एन सी आर जमा एक के, ध्यान दीजिए, और ये आगे बराबर है एन जमा एक सी आर के। ये तीनों ही स्थितियां बराबर हैं आपस में। एन सी आर बराबर है एन बटा आर घटा एन घटा एक सी आर घटा एक के। इसी प्रकार एन सी आर बराबर है एक बटा आर एन घटा आर जमा एक एन सी आर घटा एक के, और अंत में एन सी एक बराबर है एन सी एन घटा एक के, और ये दोनों बराबर हैं एन के। इस प्रकार आपने देखा, ये सूत्र यदि आप याद कर लेंगे तो किसी भी संचय संबंधी प्रश्नों को हल कर पाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं सारांश की ओर। आज के पाठ में हमने सीखा संचय और क्रमचय के बीच संबंध, संचय के गुण तथा नियम, संचय और क्रमचय में अंतर तथा कुछ स्मरणीय तथ्य। आशा करते हैं आज का पाठ आपको समझ आया होगा। धन्यवाद।